Namaskaram. आज हम जो गेम देखने वाले हैं वो Magnus carlsen और MVL के बीच हुआ था। grand chess tour का जो फाइनल चालू है उसका फर्स्ट गेम हम देख रहे हैं आज। तो क्विकली गेम विंडो की तरफ जाते हैं। इस गेम में जो स्टार्टिंग हुई वो E4, C5, knight to F3, D6, D4, C cut D4, knight D4, knight F6, knight C3, A6। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि नैशडॉर्फ हमेशा से ही जो MVL है, मैक्सिम वैचियर लैग्रे, उसका स्ट्रॉन्ग वेपन रहा है और सबको आजकल पता है कि MVL जो है वो नैशडॉर्फ में बहुत बड़ा एक्सपर्ट है। उसके पहले गेलफंड भी डेफिनेटली अच्छा प्लेयर है इसमें, लेकिन यहाँ पर अगर देखा जाए तो वाइट के पास 5 या 6 स्टैंडर्ड ऑप्शंस हैं खेलने के लिए। वन is bishop E3, जिसको कि इंग्लिश अटैक बोलते हैं। फिर बिशप G5 जो इस गेम में खेला था और ये सबसे शार्प वेरिएशन है एक्चुअली नैशडॉर्फ के अगेंस्ट। बाकी भी कुछ सिस्टम्स हैं जैसे bishop C4, G3, F4, bishop E2। तो ये इन सब में से BG5 खेला यहाँ पर वाइट ने, E6, F3। ये जो पोजीशन है एक्चुअली यहाँ पे वैसे F4 main line है, जिसमें कि एक बहुत पॉपुलर चॉइस है queen B6, queen D2, queen into B2, और तो पॉइजन पॉन वेरिएशन के नाम से सभी लोग जानते हैं। रुक B1 main line है इधर, और इसके अलावा नाइट B3 भी खेलते हैं लोग। सो दोनों ही पोजीशन खेलते हैं, बट इस गेम में आफ्टर E6 F3 हुआ था। F3 को H6 खेला यहाँ पे MVL ने। यहाँ पर H6 की जगह जो bishop E7, queen D2, B5, ये भी एक वेरी कंटिन्यूएशन हो सकती थी, बट H6 खेला, बिशप E3। और अभी आप देख सकते हैं कि ये एक हिसाब से जो इंग्लिश अटैक है उसी का ही सेटअप है, लेकिन सिर्फ H6 आया हुआ है, एक ही डिफरेंस है। सो इंग्लिश अटैक में नॉर्मली E5 भी खेलते हैं मेन लाइन में। सो बिशप E3 खेला, B5 A3, ताकि B4 immediately नहीं है और C3 का नाइट हमेशा वहीं रहे। Knight BD7, queen D2, long castling के लिए वाइट रेडी कर रहा है खुद को। बिशप B7 long castle. यहाँ पर H5 खेला, जो कि जो मेन नैशडॉर्फ है जहाँ पे E5 खेला हुआ रहता है इस पोजीशन में, उसमें ये सिस्टम बहुत खेलते हैं। मेरे भी खुद एक गेम हुआ था, मुझे याद है MCL में ईशा करवाड़े के साथ हुआ था मेरा एक गेम, वो ऑनलाइन भी अवेलेबल है। और हाल ही में मुंबई का एक लड़का है, उसने भी 2-3 गेम इसी लाइन पे खेले थे, राहिल ने। सो वो भी गेम्स अच्छे हुए थे जिसमें उसने नॉर्म भी किया था। सो आफ्टर E5 वाले सेटअप में ये सिस्टम अलग है, लेकिन H5 का सिंपल आइडिया कि G4 और H4 जो मेन जो इस सेटअप का जो प्लान होता है वो स्टॉप करने के लिए किंग B1 खेला, एक प्रोफिलेक्टिक मूव की फिलहाल कोई इमीडिएटली कोई थ्रेट्स नहीं है तो एक मूव किंग B1 खेल लेते हैं। बिशप E7, क्वीन E1, कुछ कंडीशंस में आप नाइट C5 नहीं जा सकते हो यहाँ पे, because एक थ्रेट आ सकता है कि E5 आ जाए और E5 के बाद आप D takes मारोगे तो नाइट इन2 मर रहा है क्योंकि क्वीन पे थ्रेट है। सो क्वीन E1 एक मूव खेला यहाँ पे वाइट ने। रुक C8, definitely जो सिसिलियन के जो मेन 4-5 पॉइंट होते हैं उनमें C file control करना बहुत इंपॉर्टेंट होता है हमेशा। सो रुक C8 खेला, रुक G1, यहाँ पे इमीडिएटली कोई प्लान नहीं लग रहा है क्योंकि G4 मुश्किल है यहाँ पे खेलना, H3 G4 खेलना भी मुश्किल है क्योंकि इतना आसानी से कुछ हो नहीं रहा है। सो वाइट का शायद आइडिया हो सकता है कि G3 रुक सेकेंड रो में आके बाद में शिफ्ट कर जाए D2 पे और उसमें C2 को भी प्रोटेक्शन रहेगा। क्वीन C7 खेला ब्लैक ने, G3 Ne5, definitely Sicilian Najdorf में बहुत बार ये जो नाइट है B6 से C4 आ सकता है या फिर E5 से इधर आ सकता है। सो एक ये बात हो सकती है। रुक G2 castling, यहाँ पे ये बात बहुत देखना ज़रूरी है कि भले ही हमने H5 खेला हुआ है बट स्टिल ब्लैक जो है वो कैसलिंग कर सकता है, क्योंकि कभी भी आपने अगर अभी इमीडिएटली तो G4 नहीं आ रहा है, पर अगर कभी आ भी रहा है तो आप H4 खेल के इसको ब्लॉक कर सकते हो। H3 खेला, H3 का आइडिया मे बी G4 भी हो सकता है, लेकिन दूसरा इंपॉर्टेंट आइडिया है कि जब भी आप F4 खेलो तो G4 square guard रहना चाहिए, मतलब वहाँ पे नाइट G4 नहीं है। तो D5 खेला, ये पर्टिकुलर पोजीशन में मानूंगा कि या तो ब्लैक को स्लाइड बेटर होनी चाहिए या एटलीस्ट इक्वलिटी जो उसका मेन पर्पज होता है किसी भी पोजीशन में गेन करना, वो मिल गया। Because आप देख सकते हैं कि सिसिलियन में हम एक बात मानते हैं हमेशा कि जब भी ब्लैक D5 successfully खेल लेता है विदाउट एनी रियल प्रॉब्लम, तो उसमें मानते हैं कि इक्वलिटी को मिल गई है। और उसके बाद आपका ये बिशप भी ओपन हो रहा है, इस बिशप को अच्छे खासे चांसेस हैं इसमें। C4 square बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बनता जा रहा है। F4 खेला वाइट ने, नाइट C4 E5, ये ब्लॉक करना बहुत ज़रूरी था। डेफिनेटली आप अभी बिशप C1 या ऐसा कुछ नहीं जा सकते हो क्योंकि पॉन टेक्स पॉन में ये अभी इसको मारना मुश्किल है फिर बाद में। तो E5 खेला, नाइट इंटू E3। Normally इसके बाद आप देख सकते हैं कि बिशप पेयर तो है। यहाँ पर एक सिर्फ चीज़ चेक कर सकते थे कि ई कट F6 आ रहा है कि नहीं आ रहा है, बट उसमें नाइट इंटू G2 available है और उसके बाद आपके क्वीन पे थ्रेट है, तो आप इसलिए वो नहीं जा सकते हो। और क्वीन इंटू E3 forced हो गया नाइट इंटू E3 के बाद। Then night E4, ये एक बहुत अच्छा और बहुत ही मैच्योर्ड डिसीजन था क्योंकि यहाँ पे अगर आप नाइट D7 जा रहे हो, ये भी एक कंटिन्यूएशन हो सकती थी कि after queen into E3 knight D7 जाए, because इसमें आप देख सकते हैं कि बाद में ये नाइट शायद से B6 C4 shift कर सकता है, या फिर कुछ कंडीशंस में C5 E4 या A4 तो से जा सकता है। लेकिन इसमें शायद G4 आ सकता था जिसमें white king side attack launch करने के लिए जा रहा है। डेफिनेटली अगर आपका किंग जिस जिस एरिया में है उधर आप एक्सचेंजेस अवॉइड करेंगे तो अच्छा रहेगा आपके लिए। So H4 was a good try, maybe G4 G5 B4 ये कंटिन्यूएशन हो सकती थी जहाँ पे A cut B4 bishop cut B4 और Na2 में दोनों ही साइड को चांसेस थे। लेकिन आफ्टर क्वीन E3 black ने नाइट E4 खेला, जहाँ पे आप देख सकते हैं कि इस पोजीशन में after knight E4 D cut E4 rook E2। अब आइडिया बहुत क्लियर है कि वाइट बिशप G2 खेल के इसको अटैक करने की कोशिश कर रहा है, लेकिन अगर आप देखें तो इस कंडीशन में आप एक बार चेक कर सकते हैं कि अगर ये पॉन नहीं भी है तो भी बिशप का डायगोनल ओपन रहेगा हमेशा, which is actually good for black. तो BD5 खेला, definitely the idea is to play queen C4 BG2 queen C4, और यहाँ पे आप एक्चुअली B3 वगैरह जाओगे तो A3 week हो रहा है, सो इसलिए B3 की जगह carlsen ने नाइट B3 खेला, because queen A2 stop करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट था। एक बार अगर क्वीन यहाँ पहुँच जाता है तो डेफिनेटली ब्लैक के पास चांसेस रहेंगे कि वो पोजीशन कॉम्प्लिकेटेड हो जाए। यहाँ पे नाइट B3 जैसे ही खेला, मुझे लगता है और ज़्यादा जो तरीके हैं जैसे कि रुक FB8 एक मूव आ सकती थी और भी कुछ हो सकते थे, लेकिन जब नाइट E4 खेला होगा डेफिनेटली उस वक्त MVL ने सोचा होगा कि कैसे इसको मैं ब्रेक कर सकता हूँ बाद में। सो यहाँ पे एक बहुत इंटरेस्टिंग मूव खेला ब्लैक ने BC5। Normally आपको एक्टिव मूव्स हमेशा ढूंढने ही पड़ेंगे पोजीशन में, अदरवाइज आप अगर लूज मूव्स देंगे या पैसिव मूव्स देंगे तो वाइट स्लोली बिल्डअप करेगा इस पोजीशन को, और E4 अगर एक बार मर जाता है तो किसी भी टाइप का एंड गेम ब्लैक के लिए अच्छा नहीं रहेगा। सो it was important कि यहाँ पे कुछ ब्रेक थ्रू मिल जाए। BC5 knight into C5 forced है, क्वीन आप कहीं हटाएंगे तो E4 को नहीं मार सकते और वो पोजीशन एक्टिव लग रही है, तो नाइट इंटू C5 मारा, queen A2 check, king C1 only move, rook FD8। ये पोजीशन जब मैं एक्चुअली वाइट से देख रहा था ऑनलाइन, जब लाइव देख रहा था मैं, तो chess.com पे या और किसी साइट पे भी जो मूव एक्चुअली सजेस्ट हो रही थी किसी भी इंजन के थ्रू, वो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट लग रही थी मुझे कि ह्यूमन प्लेयर के लिए बहुत मुश्किल है ढूंढना, क्योंकि जितने भी बुक में हमने रूल्स पढ़े हैं किंग सेफ्टी के लिए, उनमें से हमेशा है कि जिधर हमारा किंग है उसके पॉन्स को हमको ज़्यादा नहीं छेड़छाड़ करनी चाहिए और उनको सॉलिड स्ट्रक्चर रखना चाहिए क्योंकि हमारा किंग इन्वॉल्व है। स्पेशली जब रुक होता है इस फाइल में तब भी थोड़े मुश्किल होने चाहिए हमारे किंग के सामने, और तीन मेजर पीस एक माइनर पीस जो है वो अटैक कर रहे हैं, बट स्टिल इधर जो ओनली मूव था वाइट के लिए एडवांटेज लेके खेलने का, वो एक ही था C4। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट मूव थी जो कि मुझे बहुत डिफिकल्ट लग रहा था, और इवन बाकी भी जो लोग चैट कर रहे थे उस वक्त उनको भी बहुत डिफिकल्ट लग रहा था कि ये देखना बहुत मुश्किल है। लेकिन फिर भी carlsen ने C4 खेला और उसके बाद बी कट C4 मारा कुछ सोच के MVL ने थोड़ा टाइम लेके। लेकिन आफ्टर बी कट C4 यहाँ पर जो दूसरी मूव सजेस्ट कर रहे थे सभी वो NA4 एक लग रहा था, जिसमें rook B8, knight to C3, queen A1। और अब आप देख सकते हैं कि क्वीन को आफ्टर किंग D2 अगर आप B2 मारते हैं तो किंग E1 आ जाता है वाइट, और फिर वो पोजीशन डिफेंड हो रही है। लेकिन यहाँ पे bishop C6 check, king E1, rook into D1, knight D1 और रुक B3। ये एक पोजीशन बता रहा था उसमें कि ये शायद वाइट को स्लाइड बेटर रहेगा या फिर इसमें चांसेस हैं जीतने के। लेकिन ये बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट कंटिन्यूएशन था मुझे लग रहा था किसी भी ह्यूमन प्लेयर के लिए, और इन टाइम रह के सब कुछ सोच लेना। लेकिन फिर भी C4 हम बोलेंगे कि बहुत अच्छा मूव खेला था carlsen ने। एंड बी कट C4 के बाद रुक ED2 खेला। यहाँ पर मुझे लग रहा है कि ऑलरेडी carlsen ने वो ड्रॉ देख लिया था कि इसके बाद, क्योंकि इसमें थोड़ी साइकोलॉजी भी है कि आप एक वर्ल्ड चैंपियन के अगेंस्ट खेल रहे हो, आपके ब्लैक है, आप एक इम्पोर्टेंट टूर्नामेंट स्टार्ट कर रहे हो GCD final, और आप पीस डाउन भी हो, तो इस साइकोलॉजी के साथ भी carlsen ने शायद सोचा होगा कि डेफिनेटली ब्लैक यहाँ पे ड्रॉ अग्री कर लेगा। सो क्वीन A1 खेला। ऑफकोर्स रुक ED2 के बाद ऑफर नहीं किया था carlsen ने, और रिपीटेशन हो गया यहाँ पे king C2, queen A2, king C1, queen A1, king C2, queen A2 and king C1। So finally इस रिपीटेशन के बाद यहाँ पे ड्रॉ हो गया और फर्स्ट गेम जो था वो यहीं पे ख़त्म हो गया। डिंगलेरन और जो फोर्थ प्लेयर उनके बीच ऑलरेडी ड्रॉ हो चुका था। सो हम देख सकते हैं कि इस टूर्नामेंट में जो फर्स्ट गेम हुआ वो बहुत ही इंपॉर्टेंट हुआ, और C4 के लिए शायद ये गेम हमेशा याद रहेगा लोगों को, क्योंकि बाकी डिसीजंस बहुत ही इंपॉर्टेंट थे, लेकिन C4 किसी ह्यूमन प्लेयर के लिए सोच लेना और उस कंटिन्यूएशन को देखना बहुत ही इम्पोर्टेंट था। और कैसे कभी कभी आपको रूल्स ब्रेक करके डिसीजंस लेने पड़ते हैं, ये भी उसमें एक सीखने लायक बात थी। तो बाकी गेम्स भी और देखते हैं हम बहुत क्विकली, मिलते हैं बहुत जल्दी। इस पूरे टूर्नामेंट को मैं ट्राई करूँगा कि कवर करूँ और कोशिश करते हैं कि उनमें कुछ अच्छे गेम्स हों। सो डेफिनेटली मिलते हैं, बाय, thank you.